Hello and welcome to our YouTube channel, this is Gurpreet Kaur. आज हम लोग बात करने वाले हैं स्पेस रिलेटेड क्वेश्चंस के बारे में जो कि मोस्टली आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ठीक है गाइस, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम लोग सोलर सिस्टम को देखें तो यहाँ पर आपका सोलर सिस्टम में कितने प्लैनेट होते हैं? टोटल आपके एट प्लैनेट हैं। ठीक है, 2006 के बाद प्लूटो को आउटर प्लैनेट, ये ड्वार्फ प्लैनेट घोषित कर दिया गया है। ये हमें याद नहीं रखना है, आ, याद भी रख सकते हैं। वेल, अगर हम लोग बात करें, ये है आपका सन और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सीक्वेंस। तो सबसे पहले आता है आपका Mercury, then Venus, Earth, Mars, फिर उसके बाद आती है ये एक एस्टेरॉयड बेल्ट जिसमें आपके स्टोन लाइक एस्टेरॉयड जो हैं वो घूमते रहते हैं चारों तरफ सन के। ठीक है, फिर आता है आपके गैसियस प्लैनेट जिसमें आप लोग देखते हैं Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. इनमें सभी के चारों तरफ जो है रिंग्स पाए जाते हैं, लेकिन जो ज़्यादा प्रोमिनेंटली दिखाई देते हैं वो दिखाई देते हैं आपके सैटर्न में। जो आपकी एस्टेरॉयड बेल्ट है इसके अंदर जो ग्रह पाए जाते हैं, इनके अंदर जो आपके यहाँ पर पाए जाते हैं और सन और एस्टेरॉयड बेल्ट के बीच में जो आपके प्लैनेट्स पाए जाते हैं उनको बोलते हैं हम लोग टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स। ठीक है, टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स बोलते हैं। और अगर हम लोग बात करें इसके बाहर वाले प्लैनेट, यानी कि इस बेल्ट के बाहर वाले जो प्लैनेट्स हैं इनको हम लोग बोलते हैं गैसियस प्लैनेट। ठीक है, तो ये है आपके Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. अगर हम लोग बात करें सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा है तो वो है आपका जुपिटर। सबसे छोटा प्लैनेट कौन सा है वो है आपका मरकरी। और आप लोग बात करें इनके पास होते हैं अपने अपने सैटेलाइट्स। कुछ प्लैनेट्स के पास अपने अपने सैटेलाइट्स नहीं भी होते हैं, जैसे कि कौन से प्लैनेट्स हैं, मरकरी एंड वीनस, इन दोनों के पास आपके सैटेलाइट्स नहीं है। ठीक है गाइस, और इनके पास होने के, और हमारे अर्थ के पास कौन सा सैटेलाइट है तो उसका नाम है आपका मून, जिसको आप लोग मून भी बोलते हैं, नेचुरल सैटेलाइट है। ठीक है, और मार्स के पास है दो सैटेलाइट्स जिनका नाम आप लोग याद रखेंगे, फोबोस एंड डायमोस। ठीक है, और सबसे ज्यादा सैटेलाइट किसके पास है तो वो है आपके सैटर्न के पास, याद कर लीजिएगा। और जुपिटर के पास हुआ करते थे लेकिन सैटर्न ने उसको ओवरकम कर लिया है। सबसे बड़ा अगर सैटेलाइट पूछा जाए तो वो है गैनीमेड सैटेलाइट जो कि जुपिटर के पास है। ठीक है गाइस, तो ये है आपके यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन जो कि आपको याद रखनी है। बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन है आपके पास, who was the first woman to reach space? पहली वुमेन कौन थी जो कि स्पेस में पहुंची थी? देखिए यहाँ पर वुमेन की बात हो रही है, यानी कि आपको मैन और वुमेन में यहाँ पर देखना है। सबसे पहले नाम दिया गया है मेजर यूरी गैगेरिन का, फिर दिया गया है वेलेंटीना टेरेस्कोवा का, फिर दिया गया है कल्पना चावला, सुनीता विलियम्स। यहाँ पर मेल की बात हो रही है तो मेजर यूरी गैगेरिन जो है वो एक मेल है बेसिकली। ठीक है, और ये फर्स्ट ह्यूमन है जो कि स्पेस में पहुँचे थे? ठीक है, 1961 में पहले ह्यूमन जो कि आपके स्पेस में पहुँचे थे वो थे मेजर यूरी गगारिन। अगर हम लोग फीमेल की बात करें तो सबसे पहले पहुँचने वाली महिला है वेलेंटीना तेरेस्कोवा, इनका नाम जरूर याद रखिएगा। आगे हम लोग बात, ये गई थी 1963 में। ठीक है गाइस, अगला क्वेश्चन है आपका, who was the first person to reach space? पहला पर्सन जो कि स्पेस में पहुँचे थे, तो जैसा हमने अभी डिस्कस किया है मेजर यूरी गगारिन जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपकी बात करते हैं, यहाँ पर 1961 में ये पहुँचे थे। अगला हमारा क्वेश्चन है, which planet has approximately the same land mass as Earth, या फिर आप कहें कि अर्थ का सिस्टर प्लैनेट जिसको बोला जाता है। यहाँ पर याद रखिएगा अर्थ का सिस्टर प्लैनेट किसको बोला जाता है, मार्स को बोला जाता है। या फिर आप कहें ये सबसे आपके, जैसे आप लोग अगर सन से देखेंगे तो मरकरी आएगा, फिर वीनस आएगा, फिर आपका अर्थ आएगा, देन आपका आ जाएगा मंगल ग्रह जिसको आप लोग बोलते हैं मार्स। ठीक है, तो ये फोर्थ है फ्रॉम दी सन। ठीक है, अब आगे आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कहता है, which planet spins backward relative to the others. देखो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, ये है आपका सन, देन आपका मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, यहाँ पर आपका एस्टेरॉयड बेल्ट, फिर आ जाएगा आपका जुपिटर, ठीक है, फिर आ जाएगा आपका सैटर्न, सैटर्न, देन आपका आ जाएगा यूरेनस, फिर आ जाएगा आपका नेपच्यून। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को यह याद रखना है कि आपके जो भी ये प्लैनेट हैं, Mercury, Venus, Earth and Mars, ठीक है, ये आपके जो प्लैनेट्स हैं ये बेसिकली आपके मूव करते हैं। अगर हम लोग अर्थ की बात करें तो ये आपका यहाँ पर अपनी धुरी से घूमता है, तो ये घूमता है आपका वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में। ठीक है, रोटेशन जो है वो वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में है, ये आपको याद होना चाहिए। लेकिन दो ग्रह ऐसे हैं जो कि आपके ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में घूमते हैं, ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में घूमते हैं। कौन कौन से हैं ये प्लैनेट? तो आपके जिन भी प्लैनेट्स के नेम में नस नस आता है, वीनस एंड यूरेनस, नस नस, तो ये जो दो प्लैनेट हैं ये आपके ऑपोजिट डायरेक्शन में रोटेशन करते हैं बाकी प्लैनेट्स से। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पर जो भी आपका ऑप्शन में दिया हो उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which planet is nearest to the earth? तो नियरेस्ट कौन सा है? तो याद रखिएगा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वीनस, जिसको हम लोग इवनिंग स्टार और आपका मॉर्निंग स्टार भी बोला जाता है। याद रखिएगा इवनिंग स्टार, मॉर्निंग स्टार, क्योंकि ये सबसे जल्दी दिखता है आपको, ठीक है, अर्थ से दिखाई देता है, इसीलिए इसको बोला जाता है evening star and morning star.
और आप बात करें हॉटेस्ट प्लैनेट भी इसी को बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है विच प्लैनेट नोन एज, देखिए वही क्वेश्चन है, morning star and evening star, correct answer वही वीनस हो जाएगा, जिसको हम लोग शुक्र ग्रह भी बोलते हैं हिंदी में। अगला क्वेश्चन है आपका which is the largest planet in our solar system. Solar system में आपका लार्जेस्ट प्लैनेट कौन सा है? तो हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही बात किया था कि सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा है आपका जुपिटर, सबसे छोटा है आपका मरकरी, ठीक है, और नियरेस्ट भी है आपके सन से, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन हो जाएगा यहाँ पर which planet has the most moons. तो सबसे ज्यादा मून किसके पास है? याद रखिएगा सैटर्न के पास है, और पहले जुपिटर के पास हुआ करते थे लेकिन अभी सैटर्न के पास है, याद रखिएगा। और ये खोजें होती रहती हैं तो अपने आप को अपडेट रखिएगा, क्योंकि ये बाद में क्या डेटा आता है सामने वो उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। Which planet is closest to the sun. तो सन के क्लोजेस्ट में कौन सा है? आपका मरकरी है, याद रखिएगा। सबसे पहले सीक्वेंस जो है वो याद रखना है आपको, मरकरी, आपका Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, ठीक है। इसको आपको याद रखना है इस सीक्वेंस को। अगला क्वेश्चन है आपका which is the hottest planet in the solar system. तो हॉटेस्ट प्लैनेट कौन सा है? सबसे पहले तो आप लोग याद रखेंगे कि आपका जो सबसे पास में प्लैनेट है मरकरी है, लेकिन ये हॉटेस्ट नहीं है क्योंकि यहाँ पर कोई भी एनवायरनमेंट ही क्लियर क्रिएट नहीं होता है। लेकिन वीनस के पास थोड़ा सा एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है और जिसकी वजह से यहाँ पर ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो डेवलप हो जाता है, और इसी की वजह से यहाँ पर सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट कहलाया जाता है वीनस, ठीक है। यहाँ पर करेक्ट आंसर वीनस। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर which planet have rings around them. तो रिंग्स अराउंड देम जो है वैसे बेसिकली आपके जो एस्टेरॉइड बेल्ट है उसके आउटर जितने भी प्लैनेट है mostly had rings around them, ठीक है, उनके चारों तरफ जो है रिंग्स पाए जाते हैं। लेकिन जो हमारा सैटर्न है वो बहुत ही ब्यूटीफुली आपको ड्रॉ किया जाता है विद रिंग्स। तो यहाँ पर सैटर्न या फिर शनि ग्रह जो है आपको याद रखना है। और आपके यहाँ पर और भी ऑप्शन में दिया जाए जैसे कि Saturn, Jupiter, Uranus and Neptune, ये अभी सारे आंसर आपके करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है आपका which is the coldest planet. देखो हॉटेस्ट की बात कर ली, अब बात करते हैं हम लोग कोल्डेस्ट की। तो कोल्डेस्ट यहाँ पर क्या हो जाएगा, यूरेनस जो है वो कोल्डेस्ट है, याद रखिएगा। जितना ज्यादा सन से दूर जाएंगे हमारा कोल्डेस्ट आता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर यूरेनस। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर what is the orbital period of moon. Moon का ऑर्बिटल पीरियड क्या है? देखो जैसे कि हमारा जो सन है उसके चारों तरफ सारे प्लैनेट्स चक्कर लगाते हैं, तो अर्थ है हमारे पास, हमारा प्लैनेट का नाम है अर्थ।
ठीक है। और ये जो है चक्कर लगाता है, रिवोल्यूशन करता है, ठीक है। रिवोल्यूशन करने में, चारों तरफ चक्कर लगाने में कितने दिन लगते हैं? तीन सौ पैंसठ दिन लगते हैं, पॉइंट फोर समथिंग, ठीक है। तभी तो चार साल बाद आपका लीप ईयर आता है और ये जो है डे कंप्लीट हो जाता है, देन थ्री सिक्सटी सिक्स डेज आते हैं आपके लीप ईयर में, है ना। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं मून की, यानी कि सैटेलाइट की, तो हमारा सैटेलाइट जो कि आपका ये है मून, और ये अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाता है, तो इस सर्कल को पूरा करने में कितना टाइम लगता है? तो याद रखिएगा ये रखता है twenty seven point three days. Okay, तो most accurate answer according to आपको ऑप्शन देना होगा। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी सेवन डेज, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which planet has the most volcanoes. तो वॉल्केनो किसके पास सबसे ज्यादा है? तो थोड़ा सा दिमाग लगाने की बात है कि भाई जो हॉटेस्ट प्लैनेट है उसी के पास सबसे ज्यादा वॉल्केनोज होंगे, और ये सन के सबसे पास में भी है, मरकरी के पास नहीं है, उसका सरफेस एरिया भी कम है, वीनस उससे बड़ा भी है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर आपका वीनस हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, which planet do not have moons. तो कौन से प्लैनेट के पास मून नहीं है? तो याद रखिएगा आपके वीनस एंड मरकरी के पास कोई भी मून नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा वीनस। और अगर आपको सेशन पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करना ना भूलें। आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। Thank you guys, bye bye and take care.